Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले छह ब्रेकआउट स्टॉक के ऊपर, जिसमें कि एक अच्छा तेजी हम लोगों को देखने को मिल सकता है। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखिएगा, और अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन पर क्लिक करके ऑल को भी सिलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि आप लोगों को भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। चलिए बात कर लेते हैं स्टॉक्स के ऊपर। सबसे पहला स्टॉक है पिकाडिल। ये आपको बीएसई पे लिस्टेड है। इससे पहले भी इस स्टॉक को हम लोगों ने देखा था, जब स्टॉक ने 100 के लेवल के ऊपर एक अच्छा ब्रेकआउट दिया था। उस लेवल से स्टॉक में 16% का एक अच्छा तेजी हम लोगों को देखने को मिल चुका है। वापस से स्टॉक में एक अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पे हम लोगों को दिख रहा है, तो स्टॉक में वापस से हम लोगों को एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। अगर मंथली चार्ट के ऊपर बात करेंगे, स्टॉक में एक स्ट्रांग ब्रेकआउट हम लोगों को यहाँ पे दिख रहा है और स्टॉक जो है कंटिन्यूअस एक अच्छा मोमेंटम कर रहा है। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे स्टॉक ने एक अच्छा ब्रेकआउट दिया था, उसके बाद एक शानदार तेजी इस स्टॉक में ऑलरेडी देखने को मिल चुका है। तो इस स्टॉक को हम लोग डेली चार्ट के ऊपर बाई कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे की साइड में हम लोगों का एनालिसिस इनवैलिड हो जाएगा अगर ये स्टॉक इस रेड कैंडल के लो के नीचे, यानी कि 104 के लो के नीचे अगर यहाँ पे आपको क्लोज दे देता है, क्योंकि एक मल्टीपल इनसाइड कैंडल पैटर्न का भी हम लोगों को ब्रेकआउट दिख रहा है। यहाँ पे टू इनसाइड कैंडल बना है एक मदर कैंडल के अंदर, और साथ ही साथ जो है स्टॉक यहाँ पे कंसोलिडेशन रेंज का भी ब्रेकआउट कर रहा है। तो ऊपर की साइड में जो है एक अच्छा टारगेट हम लोगों को इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। नीचे की साइड में हम लोगों का एसएल 104 के लेवल के नीचे होना चाहिए डेली क्लोजिंग बेसिस पे। सेकंड स्टॉक की बात करेंगे, सेकंड स्टॉक है सांगवी मूवर्स। इस स्टॉक को मैंने अपने ट्विटर के हैंडल पे भी अपडेट किया था। अगर आप लोगों ने ट्विटर के हैंडल को ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे भी आपको मार्केट आवर में अपडेट मिलता रहता है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो स्टॉक में हम लोगों को एक रेंज ब्रेकआउट देखने को मिला था। स्टॉक ने यहाँ पे आपको एक अच्छा मोमेंटम किया था, एक छोटा सा ट्रेंड लाइन का डेवलपमेंट हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिला। रीटेस्ट किया प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में और आज के सेशन में वापस से ऊपर की साइड स्टॉक ने यहाँ पे क्लोजिंग दिया है। तो इस स्टॉक में ऊपर की साइड में हम लोगों को एक शानदार तेजी देखने को मिल सकता है। करंट मार्केट प्राइस पे एंट्री ले सकते हैं। नीचे की साइड में 650 का हम लोगों का एसएल देगा। 650 के नीचे डेली चार्ट पे अगर क्लोज हो जाता है तभी हम लोग एग्जिट करेंगे, नहीं तो इस स्टॉक को होल्ड करके रखेंगे। ऊपर की साइड में एक बड़ा तेजी देखने को मिल सकता है। थर्ड स्टॉक की बात करेंगे, थर्ड स्टॉक है TVS motor. TVS motor F&O का स्टॉक है। यहाँ पे जितने भी लोग, जो लोग एफएनओ में ट्रेड करते हैं वो लोग एफएनओ के थ्रू भी इस स्टॉक को ट्रेड कर सकते हैं, नहीं तो कैश मार्केट में भी आप इस स्टॉक को ट्रेड कर सकते हैं। एक थ्री मंथ का रेंज ब्रेकआउट हम लोगों को दिख रहा है। साथ ही साथ जो है कंटिन्यूसली हम लोगों को यहाँ पे एक हायर लो का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है और फाइनली स्टॉक ने यहाँ पे आपको ऊपर की साइड में ब्रेकआउट कर दिया है। तो इस स्टॉक में एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। क्लियरली एक बहुत ही अच्छा रेंज बनाया है स्टॉक ने थ्री मंथ में और अब हम लोगों को यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। करंट लेवल पे आप इस स्टॉक में एंट्री ले सकते हैं। एक अच्छा ब्रेकआउट का कंफर्मेशन हो चुका है। नीचे की साइड में एसएल जो है 1317 के नीचे आपका होना चाहिए, ऊपर की साइड में आपका वन इस टू टू का टारगेट होगा। फोर्थ स्टॉक की बात करेंगे। फोर्थ स्टॉक है इंडियन होटल। होटल सेक्टर के सभी स्टॉक्स में एक शानदार तेजी देखने को मिला। इंडियन होटल के स्टॉक में कंटिन्यूसली हम लोगों को तेजी दिख रहा है। यहाँ पे अगर बात करेंगे तो स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। प्रीवियस टू मंथ से स्टॉक में एक डोजी कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा था, फाइनली इस मंथ में वापस से स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया है। तो यहाँ पे एक तेजी हुआ। तेजी होने के बाद अगर मंथली चार्ट पे बात करेंगे तो हम लोगों को एक छोटा सा फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट दिख रहा है। यहाँ पे स्टॉक ने एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट किया है। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन जो है इस मंथ का लास्ट ट्रेडिंग सेशन है। स्टॉक में एक शानदार तेजी ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। ब्रेकआउट कंफर्म हो चुका है, तो इस स्टॉक को हम लोग करंट मार्केट प्राइस पे एंट्री ले सकते हैं। नीचे की साइड में डेली बेसिस पे 390 के नीचे हम लोग अपने स्टॉप लॉस को प्लेस कर सकते हैं। ओवरऑल रेंज की बात करेंगे तो 375 से 408 का रेंज है, बट यहाँ पे हम लोग प्रीवियस स्विंग के नीचे अपने स्टॉप लॉस को प्लेस करेंगे। ऊपर की साइड में वन इस टू का टारगेट होगा। नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे स्टरलाइट टेक्नोलॉजी। स्टॉक में एक शानदार तेजी देखने को मिल रहा है। वीकली बेसिस पे अगर बात करेंगे तो स्टॉक में एक अच्छा डाउन ट्रेंड ऑलरेडी हम लोगों को देखने को मिल चुका है। अब स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ दिख रहा है। तो चलिए बात कर लेते हैं कहाँ पे ब्रेकआउट हम लोगों को दिख रहा है। यहाँ पे इस स्टॉक में हम लोगों को सबसे पहले देखना होगा जो स्टॉक बाउंस कहाँ से कर रहा है। स्टॉक जिस लेवल से बाउंस कर रहा है इस लेवल पे स्टॉक ऑलरेडी सपोर्ट ले चुका है, प्रीवियसली भी सेम लेवल से बाउंस कर रहा है। साथ ही साथ एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हम लोगों को यहाँ पे दिख रहा है और काफ़ी हैवी वॉल्यूम के साथ इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट किया है आज स्टॉक ने। तो ऊपर के साइड में एक शानदार तेजी दिख सकता है। 150 के नीचे अपने स्टॉप लॉस को प्लेस करके रख सकते हैं डेली बेसिस पे। ऊपर की साइड में जो पहला टारगेट होगा वो आपका पहला टारगेट यहाँ पे होने वाला है 175, 176 का। उसके ऊपर जो है 190, 192 का दूसरा टारगेट होगा और उसके ऊपर फर्दर अपमूव भी देखने को मिल सकता है। लास्ट स्टॉक की बात करेंगे, लास्ट स्टॉक है चैलेट होटल। चैलेट होटल अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। इस स्टॉक में इससे पहले भी हम लोगों ने देखा था एक शानदार तेजी देखने को मिला। वापस से यहाँ पे एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट हम लोगों को दिख रहा है। स्टॉक में एक शानदार तेजी, यहाँ पे स्टॉक ने कंसोलिडेशन किया। स्टॉक नीचे की साइड में 517 के के लेवल पे सपोर्ट लेने की कोशिश किया, कंटिन्यूअसली इस लेवल के नीचे ब्रेकडाउन देने का कोशिश किया बट सस्टेन नहीं किया। अब फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट आ चुका है। करंट मार्केट प्राइस पे हम लोग एंट्री ले सकते हैं। नीचे की साइड में 515 के नीचे हम लोग अपने स्टॉप लॉस को प्लेस करके रख सकते हैं डेली क्लोजिंग बेसिस पे। ऊपर की साइड में वन इस टू टू का हम लोगों का टारगेट होने वाला है। आई होप आप लोगों को सही पॉइंट जो है बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। सभी लेवल्स और लॉजिक आप लोगों ने नोट डाउन कर लिया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।